तो कल गाइस मैं प्ले स्टोर पे कोई अच्छा सा जीएफएक्स टूल खोज ही रहा था और भाई तभी मेरे को एक जीएफएक्स टूल मिला और भाई जब मैंने उससे इंस्टॉल करके यूज़ किया तो भाई सेटिंग्स वगैरह रीसेट नहीं हो रही थी, बहुत ही स्मूथ चल रहा था भाई गेम वगैरह। तो भाई वीडियो पूरा एंड तक देखना और यहाँ पे आप लोग को सब समझ में आ जाने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देखिए स्क्रीन पे। तो गाइस जिस जीएफएक्स टूल की हम लोग बात करने वाले हैं वो गाइस ये वो जीएफएक्स टूल है। तो यहाँ पे भाई बहुत लोगों की सेटिंग्स वगैरह रीसेट नहीं हो रही हैं। तो यहाँ पे भाई पहले तो जीएफएक्स टूल को ओपन करके आप लोगों को कुछ सेटिंग्स बता देता हूँ, जिससे कि भाई एकदम ध्यान से देखना आप लोग के हिसाब से मिलेगी। तो यहाँ पे देखो भाई सबसे पहले तो आप लोग को अपना गेम वर्जन जो भी है आप लोग को सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद से रिजोल्यूशन आप लोग को डिफ़ॉल्ट पे रखना है, क्योंकि रिजोल्यूशन तो आप लोग को पता ही है चेंज नहीं हो रहा है। और ग्राफिक्स आप लोग को स्मूथ रखना है और यहाँ पे एफपीएस आप लोग को अपने हिसाब से, अगर भाई लो एंड डिवाइस है तो फोर्टी पे ही खेलो और भाई अच्छा खासा चला सकते हो तो भाई सिक्सटी पे खेलो यार, क्योंकि भाई गेम लैग भी नहीं होता आप लोग को पता है। और यहाँ पे स्टाइल आप लोग को कलरफुल या फिर भाई अगर आप लोग सॉफ्ट रखते हो तो भाई ज़्यादातर लोग कलरफुल और सॉफ्ट रखते हैं तो वो अपने हिसाब से रख सकते हैं। रेंडरिंग क्वालिटी लो रखना है, शैडो वगैरह डिसेबल रखना है, शैडो डिस्टेंस ये सबको भी एकदम लो कर देना है भाई। वैसे शैडो ऑन नहीं है तो इसका कोई मतलब नहीं हुआ। और टेक्सचर क्वालिटी इसको भी लो कर देना है, इफेक्ट क्वालिटी इसको भी लो कर देना और इम्प्रूवमेंट इफेक्ट इसको भी लो कर देना है और इसको भी भाई आप लोग को ऑब्जेक्ट वाला भी लो कर देना है। और उसके बाद से आप लोग को आ जाना है कलर बिट पे। तो भाई कलर बिट आप लोग को डिफ़ॉल्ट पे रखना है। अगर आप लोग को अपने डिवाइस का बिट पता है तो भाई कलर क्वालिटी तो भाई उस हिसाब से रख सकते हो। मेरा सिक्सटी फोर बिट सपोर्ट करता है तो भाई मैं सिक्सटी फोर रख सकता हूँ। अगर आप लोग का थर्टी टू सपोर्ट करता है तो थर्टी टू रख लेना। और डिटेल मोड इसको तो भाई लो ही पे रखो भाई, वरना बहुत ज़्यादा लैग होता है भाई। और उसके बाद से लाइट इफेक्ट ये सबको डिसेबल रखना है और उसके बाद से ग्राफिक एपीआई इसको ओपन जीएल रख लेना है। अगर लैग फिक्स नहीं होता है तो वॉल्कन रख लेना है। तो उसके बाद से जीपीयू ऑप्टिमाइजेशन भी आप लोग को इनेबल रख लेना है और उसके बाद से भाई एक्सेप्ट एंड रन गेम पे क्लिक कर देना है।